Good morning students, myself, what is your luck? Today I am going to start your math subject in standard 5th, your chapter 4th is parts and walls. Page number 61, guess and check तक हमने देखा था, फिर से एक बार देख लेते कि क्या है कि what part of its shape is colored? First guess the answer and check, तो ऐसा shape आपको draw पर के दिया था, one part क्या का के दिया था, color कर के दिया थे, तो ऐसे आपको, जो part उसको क्या करना है, join करना है, तो join करके कितने होते है, total, वो total count करते हैं, उसमें से कितने color वाला है, वो count करना है और इसका लिखना है, तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, चलो कितने हुए, eight उसमें से color वाला कितना है, one, तो कितना हुआ, one divides eight, क्योंकि eight, total है, part, और उसमें से one part क्या है, color वाला, इसमें आपको ऐसा shape दिया था, तो आपको क्या करना है, ऐसे shape को बरना है, उसमें से कौन सा है, guess करना है, कि one shape कलर वाला है, तो क्या लिखना पड़ेगा, total shape six है, तो six, उसमें से color वाला कितना है, one, तो क्या हो गया, one divides six, इसमें कीया है ऐसा-फिगर है तो फिगर में आपको दिया है कि क्या है तो एसे दो-पार्ट्स कलर वाली दिये तो आप ऐसा-गेस करना है कि कि इतने टोटल-पार्ट्स बनेंगे तो ऐसे हम पहले स्लिपिंग लाइन द्रोप कर देते हैं तो एसी हुए 9 हुए चलो इसमें से कलर वाले कितने हैं 2 तो क्या आएगा अंसर आपका फाइनल 2 डिवाइट्स 9 क्योंकि टोटल पार्ट हमने ड्रॉ करके देखें तो टोटल कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इसमें से कलर वाले आपको दो यह तो क्या आएगा 2 डिवाइट्स 9 तो इसमें भी हम ऐसी क्या करना है आपको फीगर में दिया है ऐसे पार्ट बनाया टोटल कितने पार्स होना चाहिए 15 पार्ट होने चाहिए 15 में से 4 आपको ऐसी क्या करके दिया है कलर करके चलो पहले स्लिपिंग लाइन ड्रो कर दें तो ऐसा होगा स्लिपिंग लाइन तो स्लिपिंग लाइन कितनी हो गए 3 एसा 1 ऐसे करते है तो यह भी जूइण हो गया और यह भी जूइँण हो गया चलो टोटल बॉक्स आपको क्या करना है काउंट करना है तो टोटल बॉक्स कितना हुआ वो हम काउंट करते हैं पहले आपको ऐसा नहीं है था तो पहले स्लिपिंग लाइन ड्रो कर दे नहीं बाद में क्या करना है स्टेंडिंग लाइन ड्रो करोंगे तो ऐसा आपको मिल जाएगा तो वन टू थ्री फोर फाइब सीक्स सेवन एक नाइन टैन इलेवन ट्वाइल थर्टीन फोर्टीन एंड फिफ्टीन चलो टोटल पार्ट्स कितने हुए फिफ्टीन हुए ठीक है उसमें से कलर वाले कितने ह वन टू थ्री एंड फोर तो क्या हो गया फोर चलो फिर से एक बार समझ लो कि ऐसे आपको शेप करके दिया है यह शेप को आपको डिवाइड करना है ठीक है ओनली वन ही दिया था बर डिवाइड आपको करना है तो ऐसे पहले स्लिपिंग लाइन ड्रो कर देनी और बाद मे स्टैंडिंग लाइड तो ड्रो करोगे तो टोटल पार्ट कितने हुए 15 उसमें से 4 कितने हुए कलर वाले तो आंसर क्या आगया 4 डिवाइड 15 ठीक है बी नंबर में क्या है कि do you remember this picture look at the small triangle ठीक है what part of the क्या है कि what part of the square is a how will you find विशाओ तो चलो divide the big triangles पहले क्या करना है big triangles को क्या करना है ऐसे divide and other shape into small triangles like the red one ऐसे red दिया है like the red one यानि कि जो red triangles दिया है ऐसे small triangles भी होंगे how many small triangles are there together इसको भी हम ऐसे कर सकते हैं figure को complete करनी है तो ऐसे हम कर सकते हैं ऐसा होगा ठीक है इसमें ऐसे चोटे चोटे ट्राइंगल कितने बनते हैं वो ट्राइंगल को भी क्या करना है आपको red से करना है तो क्या लिख सकते हैं yes I can recall this picture the colored small triangle is one by six part कितना होगा small triangle का one by six क्यों इसमें भी ऐसा ये क्या करना पड़ेगा पूरा complete करना पड़ेगा तो small ऐसे कितने होगे one two एसे small red वाले पार्ट कितने हो गए one by six part होगा कि the colored of small triangles is क्या होगा six तो six parts ऐसे हो गए तो हम क्या कर सकते हैं ये फिर से हम exercise में ये वाला question देखेंगे deep में exercise में figure draw करके देखेंगे कि क्या है the colored small triangles is one divided six part of the square square का कौन सा पार्ट है one divided six to get this we should follow these steps divide the square into small triangle as shown in this figure the total number of small triangles इस कितने होगे 16 होगे ये figure में फिर से देखेंगे चलो colored parts में क्या है कि complete this तो क्या है कि this circle is divided into two equal parts चलो ये circle two equal parts में divide हुआ है ठीके out of blank equal parts one parts is colored blue तो चलो क्या कर सकते है ऐसे कि this circle is divided into two equal parts out of two equal parts in one parts इस color कैसा हो जाएगा blue हो जाएगा ठीके तो इसमें क्या आएगा and blank parts color blue तो four equal parts in two color is blue तो इसमें क्या आएगा two इसमें क्या आएगा four equal parts है and out of four equal parts याने कि out of four equal parts में से two equal parts क्या है क्या आएगा answer two equal parts कैसा है blue तांसर क्या आएगा इसका two तो इधर क्या आए कि here the circle is चलो क्या लिख सकते है इधर आपको complete करके दिये इधर आपको खूद complete करना है तो इधर ऐसे हम ऐसे लिख सकते है कि here the circle is divided into क्या आएगा into कितने one two three four five and six तो क्या लिख सकते है six equal into क्या लिख सकते हैं six equal parts ठीक है उसके बाद क्या है कि out of out of यानि कि out of कितना parts है total six equal parts है तो out of six equal parts in three parts तो three three में दोनों है three pink है और three के है blue तो six equal parts तो three parts three parts are colored कैसा है three parts blue and three color three parts और color क्या हो जाएगा red तो क्या हो गया है three blue and three red ऐसे आपको लिख ना है इधर आपको complete करके दिया है तो इधर हमने खुद को complete हमें करना है तो ऐसी है सते here the circle is divided into six equal parts इधर circle six equal parts में divided तो out of six equal parts यानि कि यह total six equal parts में से three parts कैसे three color are blue three parts are color कैसा है blue and three parts are color ऐसा है three ऐसा ही आपको खुद ही complete करना है तो इसमें total कितने में divide किया है तो one two three four five six seven eight circle को कितने equal parts में divide किया है तो eight equal parts में divide किया है तो इस इधर हम ऐसे लिख सकते here the circle is divided into तो कितने equal parts eight equal parts तो eight equal parts है तो out of eight equal parts इसमें से four कितने है blue है four blue and four red तो चलो complete sentence में लिखना है तो here the circle is divided into eight equal parts out of eight equal parts of four parts are four parts are colored blue and four parts are colored red ऐसे हमें फूल ही लिखना है तो so we can say ऐसे हम लिख सकते हो one divided two में से ये one इसमें से total कितने है four इसमें से two color वाले है two two parts divided इसमें six से इसमें three three color का divide किया है और इसमें eight है तो four four तो one divided two two divides four three divided six and four divides eight page number sixty three पर देखते है क्या है cutting the हल्वा हल्वा cutting करना है तो रमेश bought a piece of हल्वा रमेश ने क्या बड़ किया हल्वा का पीस four piece children अम्मू आएंड अनू उसके चिल्डर कौन-कौन थे अम्मू आएंड अनू चलो he divide is equally four then उन लोगों के लिए इसने क्या equally divide किया each will get क्या आएगा one half part of the हल्वा आएगा क्यूंकि हल्वा का piece करेदा उसमें से दो बच्चे थे तो half half लेना पड़ेगा ठीक है तो the piece is too big we want to eat it they say so he divide the piece of into half again फिर से क्या किया half again किया तो now how many pieces will अम्मू गेट अम्मू ने कितने pieces चलो फहले first में से आदा किया था तो क्या each will get half part of the हल्वा ठीक है तो as says so he divide the piece into half again यानि कि फिर से half किया now how many pieces अम्मू गेट चलो पहले एक piece लिया था उसको फिर से divide करके दिया तो one piece था पहले और फिर से half करके तो अगें pieces का तुकड़ा pieces दिया तो क्या हो गया two pieces हो गये ठीक है तो answer क्या आएगा two pieces क्यूंकि first पहले हल्वा दिया था उसमें से half part तो दोनों को दिया था यानि की one piece उसके पास आया तो उसके फिर से divide करके half again किया था इसलिए फिर से one piece था आया तो क्या हो गया two piece तो what part of the halwa is it तो चलो पहले ऐसे हम लिख सकते है two divides four and two divides four ऐसे भी लिख सकते हो तो two divides four करते हो तो भी क्या होता है one divides two तो two divides four और one divides two ऐसे हम लिख सकते है two divides four दे लिख सकते है और one by two दे लिख सकते है make it even smaller dad they asked so he again cut the halwa into smaller piece तो क्या हो क्या हो गया so he again cut the halwa into smaller piece smaller piece में फिर से cut halwa किया okay thank you dad कर सकते है